Welcome to studio gulshan art. dosto, आज की vedio mai हम सीखेंगे कि हम अपने ही signature किया हुआ watermark किस तरह से बनाएंगे और किस तरह से हम अपने फ़ोटोज़ में या एल्बम्स के पेजेस पर उसको लगाएंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले तो आपको एक प्लेन पेपर पर अपना signature कर लेना है। जब आप प्लेन पेपर पर signature कर लें तो उसको या तो स्कैन कर ले या अपने कैमरे से या मोबाइल से उसका एक फ़ोटो खींच लें और कंप्यूटर में कॉपी कर दें। कंप्यूटर में कॉपी करने के बाद आप जब photosop पर ओपन करें उसके बाद की प्रोसेस मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ मैं फ़ोटो को ओपन कर लेता हूँ। वह फ़ोटो जिस पर मैंने signature किए हैं, देखिए मैंने केवल vedio बनाने के लिए ये signature किया है एक रफ पेपर पर। पेपर की क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं है, मैंने केवल vedio बनाने के लिए जल्दबाजी में ये signature कर दिया है। तो यहाँ हमको थोड़ा सा लाइट डार्क करके इस तरह से इस इमेज को बना लेंगे कि इसका बैकग्राउंड हमें प्लेन नज़र आए। तो यहाँ मैं कंट्रोल एल प्रेस करके इसका लेवल थोड़ा कम ज़्यादा करता हूँ, एडजस्ट करता हूँ। यहाँ मैं ऑटो लेवल पे भी जा सकता हूँ। देखिए, अब मैं इसको मैंने ब्राइटनेस पूरी बढ़ा दी, then contrast को भी मैं फुल बढ़ा देता हूँ ताकि ये इसके आसपास का एरिया जो है ये पूरा प्लेन नज़र आए। तो यहाँ मैं इतना होने के बाद इसको कर लूँगा क्राफ्ट। यहाँ मैंने रेक्टेंगुलर मार्क्यू टूल्स लिया, इसको इतना सिलेक्ट कर लिया और इतना सिलेक्ट करने के बाद इमेज में जाकर मैंने क्राफ्ट प्रेस किया तो ये इमेज क्राफ्ट हो गई। जब ये क्राफ्ट हो जाए तो कंट्रोल डी से आप डी सिलेक्ट करते हैं सिलेक्शन। तो यहाँ पर आपको इसका जो बैकग्राउंड है वो इरेज करना होगा। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप केवल magic eraser tools का उपयोग करके इसका बैकग्राउंड इरेज कर दें। यहाँ देखिए, क्योंकि प्लेन बैकग्राउंड है ये आसानी से इरेज कर देता है। यहाँ मैं सिर्फ क्लिक करूँगा और ये पूरा बैकग्राउंड इरेज हो गया। तो जब इतना कर लें आप तो उसके बाद आपको एडिट में जाना है, then define brush पे क्लिक करना है। यहाँ डिफाइन ब्रश का ऑप्शन होता है एडिट में जाने के बाद, तो डिफाइन ब्रश कर लेना है। यहाँ ब्रश का नाम आप दे सकते हैं।
मैंने नाम दे दिया signature, then okay कर दिया। तो ये आपका एक ब्रश बन चुका है। यहाँ पर देखिए मैं एक नई फाइल ले लेता हूँ और उस पर ये signature करके बताता हूँ। यहाँ हमने ब्रश बनाया था, तो ब्रश, हालांकि ब्रश बनाने का तरीका मैं पहले भी बता चुका हूँ, आपने वो वीडियो नहीं देखी हो तो हमारे चैनल पर विजिट करके आप वो वीडियो देख सकते हैं। यहाँ मैं ब्रश टूल ले लेता हूँ। ब्रश टूल लेने के बाद देखिए मैं जैसे ही राइट क्लिक करता हूँ तो यहाँ पूरे ब्रशेस आ जाते हैं। यहाँ नीचे ही नीचे वाला ब्रश हमको सिलेक्ट करना है। तो जैसे ही मैंने नीचे वाला ब्रश सिलेक्ट किया, यहाँ देखिए मेरे सामने ब्रश आ गया। तो ये आप इस तरह से कर सकते हैं। यहाँ ब्रश की साइज आप छोटी बड़ी भी कर सकते हैं, जिस हिसाब से आपको watermark लगाना हो उस तरीके से आप ये कर सकते हैं। अब मैं देखिए इमेज में लगाकर आपको बता देता हूँ। यहाँ देखिए ये इमेज है, तो यहाँ पर हम इस तरह से कम ज़्यादा साइज करके और ऐसे हम इसको watermark लगा सकते हैं। यहाँ आप चाहें तो watermark का कलर चेंज भी कर सकते हैं। यहाँ फोरग्राउंड में आपको सेट करना होगा कलर। यहाँ रेड कलर में ले लेता हूँ, then red से भी आप इस तरह से watermark लगा सकते हैं। और यहाँ पर आप ओपेसिटी जिस हिसाब से आपको रखनी है रखकर आप वो watermark लगा सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने क्लिक किए हुए फ़ोटोज़ पर और आपकी डिज़ाइन की हुई एल्बम पेजेस पर आप अपने signature wala watermark आसानी से लगा पाएंगे। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आज की वीडियो भी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, then comment करके हमें बताइए आपको वीडियो कैसी लगी। और अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ओके, तो नेक्स्ट vedio में फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए बाय बाय, खुदा हाफ़िज़।